तो अगर कुल मिला कि एकर एस्टिमेट हम इसका बनाए तो अब तो है अगर कुल ने के वेल्पम बैक यो रहा दो अब अब मैं जो पराप आई तो तो इसके में धूल को विजरा सी पीज़ी ब्रेक खतम होगा है तो उसके लिए आपे लोगाना तक प्रेकॉ और अधो पीछे का ब्रेक ज़लवाया है पीछे का ब्रेक खतं हो गया था तो उसको भी इंस्टॉल करना था अभी बाइक का इसको भी दिखवाना है थोड़े दिनों में तो सारा काम अभी करवाएंगे यह था होगा कि जीजे की लाइब और यह फॉर्मूला एक्स और यह हैंडल बार राइजर और यह रियल ऑइल के पर इतना कुछ समान इस मोटरसाइकल में लगेगा तो सिनमाटिक्स एंजॉय करते हैं इस वीडियो को वेल वर्क डन और दिखाते हैं क्या-क्या पड़ा है इधर साइड बुबो का चार्जर यह 1700 का है और बार्क बस्टर्स के यहां पे हैंडगाड पड़े हैं यह आपके 2250 रुपए का कुछ है और ओइल कैप पड़ी है इधर रियर में और ओइल कैप के साथ यहां पे क्या कहते हैं स्कोमा मास्टर सिलेंडर गार्ड पड़ा है और ओइल कैप आपकी यही कुछ है प्रॉक्स है 500 रुपीज की और हैंडल राइजर है जो की इधर साइड है वो मो पड़ा है जिससे की एफेशेंसी कम हो जाती पंचर की 60-70 परसेंट और सिम्टैक पड़ा है जो की 1450 रुपए कुछ का था तो अगर कुल मिला कि एगर एस्टिमेट हम इसका बनाए तो 19,000 रुपए का कुछ बिल पड़ा है पूरा इस मोटर साइकल का तो 19,000 रुपीज का एसेसरी इसमें लोड़ी है और काफी जाता फ्रेंट से लोड़ेड हो गई है दिखने में अगर दूर से हम बात करें तो इतना भी नहीं लगेगा बड़ जब पास जागे देखें कि तब पता चलेगा इसमें काफी कुछ सामान लोड़ेड है और एक चीज मैं और भूल ग जगाए यह अपने शॉप स्पीट पिट सॉप कानपूर से डिलिवर्ड हुआ है डिस्प्ले पे जो कि मैंने स्टार्टिंग में वीडियो में बताया था अभी मैं फिर से बता रहा हूं डिस्प्ले पे और इंस्टाग्रम आइड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएग और अच्छी है अबहूं जाएग एडियो ऑ्टाट राइड बता इंसे एड़ पाइड़ अटाट रहा हूं जाएग भर में झाल झाल